ये बात सूत्रों या सिद्धांतों की नहीं है कि आप मुझसे पूछें कि क्या दुनिया से बेपरवाही संभव है, वांछित है, क्या मैं सलाह दूंगा, क्या बेपरवाही की राह चलना चाहिए। ये कोई तयशुदा निर्णय थोड़ी होता है। 5 लोगों से पूछ के थोड़ी बेपरवाह होते हैं। जो बेपरवाह हो जाता है उसे दूसरों की सलाह की भी परवाह नहीं रहती। आप तो बहुत परवाह करते हैं। जब बेपरवाही छाएगी तो मेरी सलाह की परवाह क्यों करोगे? फिर कहोगे कि कहते होंगे गुरुजी कि बेपरवाही ठीक नहीं। हम तो गुरुजी की तरफ भी अब बेपरवाह हो गए। अभी तो देखो ना, आप मुझसे पूछ रहे हो, मैं बोल दूंगा, फिर किसी और से पूछोगे, फिर चौथे से पूछोगे, फिर पांचवें से पूछोगे। ठीक वैसे ही जैसे जीवन में सब काम पूछ पूछ के करे जाते हैं। घर में रिश्ता आया है, काकी, फूफी, कुकी, चूकी, मासी, कासी, जितनी है सबसे पूछा जा रहा है। बेपरवाही बहुत निजी बात होती है। आत्मा के अतिरिक्त और कोई बेपरवाह हो नहीं सकता। मन तो परवाहों का पुतला है, मन तो चिंता का पिंड है। मन कब बेपरवाह हो पाया है? बेपरवाह तो मन तब होता है जब वो आत्मा में बैठ जाए, जब वो मन होना ही छोड़ दे तब बेपरवाही आती है। नहीं तो बात बात में चिंता लगी रहेगी, दूसरों की ओर देखोगे, पूछोगे। बच्चे का दाखिला कराना है किसी स्कूल में, अब 10 जगह फोन घुमा रहे हैं, ये स्कूल ठीक है, नहीं वो स्कूल ठीक है। है कोई ऐसा धुरंधर जो स्कूल देखता और कहता हो चल छुन्नू यही है तेरे लिए। अब गाड़ी खरीदनी है, 50 जगह से पूछ रहे हैं, चोपड़ा जी, खोपड़ा जी, सब बताएं कि फलानी गाड़ी कौन सी ठीक है कौन सी नहीं ठीक है। रंग चुनने के लिए कमेटी बिठाई गई है, हालांकि उसमें वीटो देवी जी का ही चलेगा, कमेटी देती रहे अपनी अनुशंसा, रंग तो आना गुलाबी ही है, श्रीमान जी मूछ रखेंगे कि नहीं रखेंगे, ये बात भी बेपरवाही से तय होती है कभी। हिम्मत हो पतिदेवों की तो दाढ़ी रख के दिखा दें, खुली चुनौती। अरे हटाओ तुम सत्य वगैरह, आओ दाढ़ी की बात करते हैं। तुम दाढ़ी रख के दिखा दो, नुच जाएगी दाढ़ी। मैं नहीं कह रहा हूं कटेगी, मैं कह रहा हूं नुचेगी। बेपरवाही एक मौज होती है, मस्ती का एक आलम होती है। वो तब छाती है जब तुम कहते हो किसी से कुछ चाहिए नहीं। लालच जहां मिटा तहां तुम बेपरवाह हो गए। और जब तक तुम्हारे मन में लालच है तब तक तुम दूसरों के सामने भिखारी ही हो, और भिखारी नहीं बेपरवाह हो सकता। जिसे अब किसी से कुछ नहीं चाहिए वो हो गया बेपरवाह, उस पर छाएगी अब अटूट मस्ती। चाह गई चिंता मिटी, मनवा बेपरवाह। आह, चाह भी रखे हो, चिंता भी रखे हो और मांग रहे हो बेपरवाही। ऐसे होगा कभी? चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, जिनको कुछ न चाहिए वो शाहन के शाह। तुम्हें कुछ नहीं चाहिए, तुम्हें अभी बहुत कुछ चाहिए। जिन्हें बहुत कुछ चाहिए उन्हें जो कुछ चाहिए वो बाद में मिलता है, परवाह पहले मिलती है। जब कुछ न चाहिए हो तो बेपरवाह हो जाओगे। तो बड़ी भारी कीमत मांग ली गुरुजी आपने, जिनको कुछ ना चाहिए, ये तो आपने सब कुछ छीन लिया। हाँ, बड़ी संपदा थी तुम्हारे पास, बड़े अरबपति थे तुम, और गुरुजी ने सब छीन लिया। था क्या तुम्हारे पास? जंजीरें पहन के घूम रहे थे, बीमारियां लेके घूम रहे थे, तमाम तरह की व्यग्रताएं, चिंताएं, इनको अगर छीन लिया तो बुरा किया क्या? छोड़ा तभी जाता है जब पकड़ी हुई चीज की निरर्थकता दिख जाती है। जो पकड़ रखा है उसकी निरर्थकता को देखो तो सही, पर मोह के मारे हुए हो, आदत के मारे हुए हो, समाज के डर के मारे हुए हो। और समस्या यह है कि आदर्श तुम्हें कहीं दिखते नहीं। 5-7 लोग दिख जाए बेपरवाह तो मन को जरा हिम्मत बंधे, उतने भी दिखते नहीं तो लगता है कि ये तो बड़ा मुश्किल काम है, सब चिंता कर रहे हैं तो हम भी करते ही रहते हैं। और 10 लोग बैठ के चिंता कर रहे हैं, उनके पास एक बिंदास घूम रहा हो, खुला मस्ती, तो उस पर बड़े लांछन, बड़े अभियोग लगते हैं। तो गैर जिम्मेदार आदमी, तू जीने के काबिल नहीं, तू अभी मर जा। दुनिया में अगर कोई सबसे हास्यास्पद चित्र होता है, कोई ऐसी छवि होती है जिसको देखते ही ठहाका गूंजे, तो वो होता है एक चिंतित आदमी का मुंह। चिंतित, आशंकित, गंभीर। इस चित्र को एक ही शीर्षक दिया जा सकता है, चुटकुला। अपने आईने के ऊपर ही लिख दो चुटकुला, क्योंकि जब भी उसमें तुम्हारी शक्ल दिखाई देती है तो ऐसी ही तो रहती है, चिंतित, आशंकित, गंभीर। और इससे बड़ा मजाक कोई हो नहीं सकता। मजाक क्यों कह रहा हूं इसे मैं? उपहास करने का, किसी की भद्द पीटने का इरादा नहीं है मेरा। मजाक इसलिए कह रहा हूं क्योंकि तुम उन चीजों के छिनने को लेकर के चिंतित हो जिनका छिनना, जिनका मिटना तुम्हारे लिए वरदान साबित होगा। जैसे कोई आदमी चिंतित हो कि कहीं मेरा कर्ज खत्म ना हो जाए, जैसे कोई आदमी चिंतित हो कि कहीं मेरे सर का बोझ कम ना हो जाए, जैसे कोई परेशान हो कि कहीं मेरी बीमारी मिट ना जाए। सारी चिंताएं हमारी ऐसी ही हैं।
सत्य का तो चिंतन किया ही नहीं जा सकता ना। तो जिस भी चीज की तुम चिंता कर रहे हो वो सत्य तो होगी नहीं। सत्य नहीं है तो उसको जाने दो ना, यही बेपरवाही है। जो चीज असली है श्रद्धा रखो, वो तुम्हें छोड़कर कभी जाएगी नहीं। और जो तुम्हें छोड़कर जा सकती हो उस चीज को कहो तू आज ही चली जा, कल तक भी ठहरेगी तो व्यर्थ हमें चिंता देगी, तू आज ही चली जा। खुदा का आदमी इसी कसौटी पे जिंदगी को कस लेता है। जब भी उसके पास से कुछ विदाई लेने लगता है वो कहता है धत, नकली था तभी तो विदाई ले रहा है, चल भाग यहां से। अगर कुछ विदाई ले रहा है तो वो इसी काबिल है कि उसको जाने दिया जाए। जो असली है वो तुमसे कभी विदा मांगेगा नहीं। और ये बहुत बल प्रदान करने वाला सूत्र है। जैसे ही कुछ छिनने लगे तुम तुरंत जान लो कि ये चीज थी ही इसी काबिल कि ये छिन जाए। जब भी किसी कहानी का अंत होने लगे तुम तुरंत जान लो कि इस कहानी का अंत हो ही जाना चाहिए था, असली होती तो इसका अंत क्यों होता। अब छाएगी बेपरवाही।